विन सिटी डेवलपर्स की एक और शानदार पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से दो किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच गांव से लगा हुआ वेंचर, फी गज सिर्फ पांच हजार।
Chairman A eighteen Telangana news Mohammed Azam Ali.
आप सभी का खैर मकदम है A eighteen Telangana news पर। आज बरोज़ मंगल यानी ट्यूसडे बतारीख 28 फरवरी का दिन है। आइए देखते हैं A eighteen Telangana news का ख़ास खबरनामा। बढ़ते हैं आज की। जालसाज उन ख़ानदानों के फ़ोन हैक कर रहे हैं जिन्होंने तेलंगाना हुकूमत की तरफ से पेश करदा Minority Scholarship के लिए दरख्वास्त दी थी ताकि इनके साथ स्कैम किया जा सके। मालूमात हासिल करने के बाद वो फ़ोन से तमाम डेटा इकट्ठा करते हैं और फिर ख़ानदानों ख़ास तौर पर ख़वातीन को पब्लिक डोमेन में मौरफ़ शुदा तसावीर लीक करने की धमकियाँ देना शुरू कर देते हैं। सीनियर पुलिस ओहदेदारों ने बताया कि हैदराबाद के साइबर क्राइम पुलिस स्टेशनों में इस तरह की धोखाधड़ी की कई शिकायतें मौसूल हुई है। मुतासरीन जो शिनाख्त ज़ाहिर नहीं करना चाहते थे, उनके मुताबिक एक केस में ख्वाजा मोहिउद्दीन के नाम से अपना तारुफ करवाने वाले शख्स ने नामपल्ली में वाक़ हज हाउस से ख़ुद को सरकारी मुलाजिम बताते हुए एक ख़ानदान को फ़ोन पर I M O phone किया था। इसने ख़ानदान के एक फ़र्द से फ़ोन पर डाउनलोड करने को कहा। ये शख्स घर वालों को आधार ऐप कार्ड की तमाम तफसीलात, स्कूल के नाम और ऑनलाइन स्कॉलरशिप दाखिल करने के वक्त पेश की गई तमाम मुताल्लिक़ा मालूमात बता रहा था, पुलिस अहलकार ने बताया। इनकम टैक्स IT department ने मंगल को हैदराबाद में मुख्तलिफ रियल इस्टेट फर्म्स के दफातर की मुबैना तौर पर टैक्स चोरी के इल्ज़ाम में तलाशी ली। IT हुकाम की तकरीबन 20 टीमें वंडर सिटी, रॉयल सिटी और दीगर कंपनियों के दफातर में बैक वक्त तलाशी ले रही थी। ओहदेदार दिलसुख नगर में गोगी रियल इस्टेट फर्म के दफ्तर में मुख्तलिफ लेन देन के रिकॉर्ड की भी जांच कर रहे थे। ज़राए ने बताया कि ये तलाशियाँ डिपार्टमेंट की जानिब से रियल इस्टेट कंपनियों के ख़िलाफ़ टैक्स चोरी की शिकायत की मुसलसल तहक़ीक़ात का हिस्सा थी। शहर में हालिया हफ्तों में इस तरह की कई तलाशियाँ ली गई। सिटी पुलिस डिपार्टमेंट ने गोशा महल के M L A T Raja Singh की बी are bullet proof गाड़ी को तब्दील किया और उन्हें पीर के रोज़ वाइट रंग की फॉर्चूनर बुलेट रेसिस्टेंट गाड़ी फराहम की। गाड़ी उनकी रिहाइश गाह पर भेज दी गई। ताहम एम एल ए किसी ज़ाती काम के सिलसिले में शहर से बाहर हैं और महकमे पुलिस के अहलकारों ने इन्हें अपनी पुरानी ब्लैक कार को वाइट रंग की गाड़ी से तब्दील करने के फ़ैसले के बारे में बताया। Anti corruption bureau A C B ने T S S P D C L Medchal Malkajgiri ज़िले के एक असिस्टेंट इंजीनियर को बारह हज़ार रुपये रिश्वत तलब करने और कबूल करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। सरकारी काम करने के लिए प्राइवेट ठेकेदार से असिस्टेंट इंजीनियर के तौर पर काम करने वाले अहलकार एस अनिल कुमार ने मुबैना तौर पर काम की तकमील की रिपोर्ट तैयार करने और इसे आला अफसरान को भेजने के लिए एक प्राइवेट इलेक्ट्रिकल ठेकेदार बोलाराम बाल नरसिम्हा से रिश्वत तलब की थी। ठेकेदार की शिकायत पर एसीबी ने जाल बिछाकर ठेकेदार को रंगे हाथों पकड़ लिया। इनके पास से दागदार रकम जब्त कर ली गई और इनकी दोनों उंगलियों के केमिकल टेस्ट भी मुस्बत पाए गए। हैदराबाद इकोनॉमिक पावर हाउस बन रहा है। IT, pharma, life sciences और रियल इस्टेट में अपने मजबूत माहौलियाती निज़ाम के साथ हैदराबाद हिंदुस्तान के इकोनॉमिक पावर हाउस के तौर पर आगे बढ़ रहा है। हैदराबाद दी स्प्रिंट के मुताबिक यूके के हेडक्वार्टर वाली रियल इस्टेट सर्विस गेंट सेविल्स के ये तवक्को है कि रियासत में लाइफ साइंसेस के शोबे से आमदनी मौजूदा सतह से तीन ता चार गुना होगी और 2030 तक 40 से 50 बिलियन तक पहुंच जाएगी। इसके अलावा हैदराबाद के ईवी इकोसिस्टम में तीन से चार बिलियन की सरमायाकारी होने का इम्कान है, जिससे ज़्यादा रोज़गार मिलेगा 2030 तक एक लाख अफराद को।